Hello viewer, स्वागत है आपका Cooking Kamlesh में। आज मैंने आपके लिए गर्मियों में जो हमें ठंडी तासीर की चीज़ें पीनी चाहिए, एक तो उनमें ये ठंडा दूध होता है जिसको हमने बिल्कुल बाज़ार का टेस्ट दिया है, अमूल फ्लेवर जिसको कहते हैं, अमूल की तरह मिलता है। तो इसको हमने बनाया है इस तरीके से। और अब हम इसके अंदर बर्फ़ भी डाल देते हैं। हमने पहले इसको फ्रिज में रखा था बना के और ऊपर से गार्निश किया है हमने इसको बादाम काजू के साथ। और अब हम इसके अंदर थोड़ी सी केसर भी डाल देते हैं, जो देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। फ्लेवर तो इसका बहुत ही अच्छा होता है। आपको भी इसी तरह इसे बनाना है तो दो मिनट में बन जाती है ये चीज़। तो चलिए अब हम इसको बनाने की तैयारी शुरू करते हैं। आज मैं आपके लिए एक ठंडा Milk Premix बनाना सिखा रही हूँ। जैसे कि होता है कि कभी कभी जैसे गर्मी में से आए और हमारे को ठंडा कुछ पीने का दिल करता है और वो हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा हो, तो हम जैसे ठंडा शरबत वगैरह पीते हैं, तो अगर कभी कभी दिल करता है चलो कुछ अच्छा पिया जाए, तो हम आपको दूध के साथ बना के उसका प्रीमिक्स बना के दिखा रहे हैं कि ठंडा दूध दो मिनट में कैसे तैयार हो जाता है। जैसे लोग बाग कहते हैं टू मिनट नूडल, तो हम अब दो मिनट के अंदर मिल्क शेक बनाना सीखेंगे। तो उसका मैं पहले प्रीमिक्स बना रही हूँ। तो आप ये देखिए, मैंने बराबर रेशो लिया है। ये है हमारी चीनी, जो हमने चीनी का पाउडर नहीं लिया है, चीनी ली है। और ये है मेरा घर में बना हुआ कस्टर्ड पाउडर। तो ऑलरेडी इसमें चीनी होती है, तो मैंने ये दोनों का रेशो बराबर रखा है। और ये है मेरे पंद्रह बीस बादाम और पंद्रह बीस ही काजू। तो इन सब का हम एक पाउडर तैयार करेंगे। तो ये हमने इसके अंदर अपनी चारों चीज़ें डाल ली हैं, चीनी, कस्टर्ड पाउडर, और उसके बाद हमने पंद्रह बीस काजू डाले और पंद्रह बीस ही हमने बादाम डाले हैं। तो अब हम इन सब का एक फाइन पाउडर बनाएंगे। हमारा ये मिल्क शेक का ठंडा जो हम कभी भी बना के पी जाएं, वो ये आपके ऊपर है, ठंडा पिए गर्म पिए। तो मैंने ये पीस लिया है। अब ड्राई फ्रूट वगैरह इसमें सब पीस गए हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा क्रंच ऊपर से आना चाहिए इसके अंदर। तो मैं इसके अंदर थोड़े से ड्राई फ्रूट और मिलाऊंगी, क्योंकि ये जो देखने में भी अच्छे लगते हैं और खाने में तो बहुत ही अच्छा क्रंच आता है। चाहे तो इसके अंदर आप केसर वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसके अंदर पिस्ता, बादाम, काजू सब डाल दिए हैं और थोड़ा सा मैं इसके अंदर केसर भी डालूंगी, जिससे कलर भी बहुत अच्छा आएगा और बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आता है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा प्रीमिक्स बनके तैयार हो चुका है। और अब हम इसको एक एयर टाइट जार में भर के रख सकते हैं, जो कि हम इसको फ्रिज में रखेंगे और इसके बाद इसको हम पंद्रह बीस दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ख़राब नहीं होगा। आपका जब भी दिल करे आप इसको दूध गर्म करें और थोड़ा सा उसको गर्म करके और फिर उसके बाद उसके अंदर ये मिला के थोड़ा सा पका के इस चीज़ इस पाउडर को उसके अंदर मिला के गर्म दूध में डालें और दो मिनट का एक उबाला दें। बस उसके बाद दूध को ठंडा करें और आप आइस डाल के कभी भी मर्जी जब मर्जी इसको आप खा सकते हैं। अब मैं आपको इसका मिल्क शेक बना के दिखाती हूँ कि किस तरह हमको इसको बनाना है। ये देखिए, हमने दूध ही लिया है। ठंडे दूध के अंदर हम इसको पहले पाउडर को घोलेंगे, जो हमारा मिक्स तैयार हुआ है, प्रीमिक्स जो हमने कराया तैयार। आधा कटोरी हमने ये दूध लिया है। इसके अंदर हम ये अपना मिश्रण जो है, मतलब आप ये देखिए, अगर आपको जितने गिलास बनाना है तो उतने गिलास के लिए आपको एक एक चम्मच बड़ा भर के डालना पड़ेगा। ये देखिए, मैं इस तरह डाल रही हूँ इसके अंदर एक चम्मच, दो चम्मच और ये तीन चम्मच। मेरा चम्मच थोड़ा छोटा है तो मैं एक चम्मच और डाल दूंगी। अब ये देखिए, मैंने मेरा कस्टर्ड जो है ऑलरेडी ये वनीला एसेंस का है। आप भी लें तो वनीला एसेंस का ही लें, तभी इसके अंदर जो है टेस्ट बिल्कुल बाजार जैसा आएगा। जो बाजार में मिलते हैं, बॉटल में जो मिलते हैं, उसी की तरह ही ये बिल्कुल बन के लगेगा। तो चलिए, हमने दूध उबलने रख दिया है, दूध को देख लेते हैं एक बारी। ये देखिए, हमने ये अपना तीन गिलास दूध को पैन के अंदर डाल के, अब इसके अंदर आप चाहें तो कच्चा दूध लें, चाहे उबला हुआ दूध लें, कोई इस बात का इशू नहीं है कि आपको कच्चा ही दूध चाहिए। भाई ये दूध हमारा पानी मिला नहीं होना चाहिए। अगर पानी वाला दूध होगा तो वो ज़्यादा देर लगेगी उबालने में, मतलब गाढ़ा होने में। बिना पानी का लेंगे तो थोड़ा जल्दी काम हो जाएगा। तो आप देखिए, मेरे दूध में उबाल आ चुका है और मैं अब इसके अंदर अपना वो मिश्रण डाल दूंगी जो मैंने दूध के साथ घोल के रखा है, क्योंकि इसके अंदर काजू बादाम सब चीज़ है। ये डलते ही दूध हमारा बहुत बढ़िया कलर हो जाएगा इसका और एकदम ये गाढ़ा होने लगेगा। और ये देखिए, इसके अंदर आपको छोटे छोटे पार्टिकल दिख रहे होंगे, वो हमारे बादाम के हैं, काजू के हैं, जो हमने इसके अंदर ड्राई फ्रूट डाले हैं। थोड़ा सा केसर और डाल देंगे ताकि इसका जो है कलर बहुत बढ़िया आए। अगर आप चाहें तो इसके अंदर गुलाब जल डाल सकते हैं, गुलाब की पत्तियां डाल सकते हैं, उनका फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है। आपको जो चीज़ अच्छी लगे वो इसके अंदर आप डाल सकते हैं खुशबू के लिए। मैं इसके अंदर एक चम्मच के करीब गुलाब जल डालूंगी। ये देखिए इसका कलर कितना बढ़िया हो गया है, दूध हमारा गाढ़ा भी होने लगा है। बस अब ये देखिए हमारा दो मिनट में जिस तरह मैगी बनती है उसी तरह हमारा ठंडा ठंडा दूध तैयार हो जाएगा। बस अब हम इसे डीप फ्रीजर में रख के ठंडा करेंगे और आइस के साथ इसको हम लोग प्लेटिंग कर देंगे। इसको ड्रिंक को हम ग्लास में डाल के सर्व करेंगे। तो अब मैं गैस को कर देती हूँ बंद और हमारा ये दूध हो गया है, फ्लेवर्ड दूध तैयार हो गया। अब हम अपने दूध को ठंडा कर चुके हैं और आपको अब मैं गिलासों में डाल के और उसकी सर्विंग कर रही हूँ। आप देखिए कितना फर्स्ट क्लास और कितना गाढ़ा हमारा ये दूध हो गया है। मैंने आपको कहा था कि इसको थोड़ा हमें वैसा ही निकालना है, थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा सा। अब देखिए ठंडा होने के बाद ये कितना गाढ़ा हो गया। अब हम इसकी थोड़ी सी गार्निश करते हैं काजू बादाम पिस्ते से। जो ये इसके क्रंच आते हैं वो बहुत ही अच्छा लगता है। अब आप इसे पीजिए और हमारा ठंडा ठंडा कूल कूल वनीला एसेंस का दूध तैयार है। सिर्फ दो मिनट लगते हैं इसको बनाने में। और इस चिलचिलाती गर्मी के अंदर अगर ऐसा दूध मिल जाए हमारे को तो वाह क्या कहने हैं। तो चलिए आप भी इसे बनाइए और पीजिए। ये अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ ये लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम अगली वीडियो में।